लेकिन अभी थोड़ा लेट रोटेशन करके वो सर्कल की तरफ़ आ रहे हैं, लेकिन सिम को मौका मिला। इन्होंने स्प्रे भी किया, कनेक्शन भी देखने को मिला है, लेकिन नॉक के लिए वो काफ़ी रहेगा नहीं। हल्के तरफ़ भी स्प्रे और फाइनली वो कनेक्शन हमें आता हुआ देखने को मिला। एक नॉक मिल चुका है यहाँ पे हीरो एक्सट्रीम गॉड लाइक को।
उसके लिए कोई डिस्ट्रैक्शन चाहिए था और हल्क ने कहा मैं करके वो दिखाता हूं। वो आगे गए और उनको डाउन कर दिया गया। और जैसे हमने पहले भी बात करी है, इग्नाइट ऑलरेडी उनके पास पॉइंट्स बहुत ज्यादा है, पर ये सर्कल का जो शिफ्ट है वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक, क्योंकि टीम क्रो
हम्म विंड गॉड भी वहीं पे है। ऐसे में कौन से वो नाम रहेंगे जो कि ब्रिज को क्रॉस करके सर्कल की तरफ़ पहुँचने वाले हैं।
ग्रेनेड्स admino के खाते में, जी हाँ, Jonathan आठ ग्रेनेड्स के साथ एक थ्रो।
और यहाँ पे दो ग्रेनेड एक साथ फेंका जा रहा है। टीएमजी यहाँ से बचना मुश्किल है। admino की तरफ़ से भी हम वो ग्रेनेड आते हुए देख पाएँगे। मुझे लग तो रहा है कि यहाँ पे अंत होने वाला है टीएमजी के खिलाड़ियों का। टीम गॉड लाइक बहुत अच्छा डिसीज़न लिया गया कि पहले बैक को क्लियर करते हैं और उसके बाद जाके सामने देखेंगे।
पहले और अब में कितना ज्यादा फर्क है रावण। पहले हम देखते थे कि जो खिलाड़ी हुआ करते थे वो काफी एग्रेसिव होते थे, वो सोचते नहीं थे, वो समझते नहीं थे, अपने खिलाड़ी को रिवाइव करने पर उतना वो ज्यादा ध्यान भी नहीं देते थे और एज अ टीम वो गेम प्ले देखने को नहीं मिलता था। वो सारी चीजें हीरो एक्सट्रीम गॉड लाइक के खाते में, और उस चीज का उनको फायदा भी मिलेगा। पर इन सबके बीच में गॉड्स रेन वो आए तो सही, पर उनको पता ही नहीं चला कि सिम्प वो पहले से ही तैयार थे। वनम आए और आते ही उनका एलिमिनेशन।
बहुत ज़्यादा मुश्किल हो सकता है इस फाइट के लिए। अब फ्यूरी की तरफ़ से वो मॉली इंफॉर्मेशन इनको मिल चुका है कि इस कंपाउंड के आसपास वो खिलाड़ी है, लेकिन सिम का काम तो हो चुका है। वो यहाँ से थोड़ा पीछे हटेंगे, रीसेट करना चाहेंगे क्योंकि उनकी एचपी वहाँ पे बहुत ज़्यादा कम हो गई थी, लेकिन ग्रेनेड फ्यूरी की तरफ़ से बहुत ज़्यादा बेहतर। टीम गॉड लाइक धीरे धीरे करके हमें फंसते हुए ये भी देखने को मिल रहे हैं। punk को डाउन किया गया था कुछ समय पहले। अच्छी बात है कि उन्हें रिवाइवल मिल चुका है। बुरी बात की अब सिम्प वहाँ पे डाउन हो चुके हैं। Jonathan की तरफ़ भी ये ग्रेनेड लगा कि इन्हें मुश्किल में डालेगा। अब डीबीएस का जो प्रयोग किया गया अपोनेंट की तरफ़ से वो उतना बेहतर नहीं, लेकिन Jonathan अपने एस के साथ वो कनेक्शन भी ढूंढेगा और उसके बाद वो ग्रेनेड Jonathan को भी यहाँ पे टेक डाउन किया जा चुका है। punk के कंधों पे पूरा भार और ये अपने भार को कभी भी गवाते नहीं और काफ़ी आसानी से ये डाउन किया गया।
पर सिम्प उनका जो एलिमिनेशन है वो जरूर देखने को मिलेगा। पर टीएमजी उनके पास मौका था कि वो यहां से निकल सकते थे, पर उन्होंने ऐसा किया क्यों नहीं? आपको अंकों की बहुत ज्यादा जरूरत है। आपने फिनिश फीड रीड करी होगी, वहां पर गॉड्स रेन का नाम आया होगा।
ब्रिज में उस समय आए जहाँ पे एक भी टीम नहीं थी जो कि ब्रिज ब्लॉक कर रहे हो और आसानी से सर्कल के अंदर आ जाएंगे, लेकिन और चैलेंज हमें देखने को मिलेगा। punk एक नॉक ज़रूर निकालेंगे, लेकिन punk को भी वहाँ पे टेक डाउन करने में कामयाब हो चुके हैं। admino बहुत मुश्किल ये फाइट रहेगा, एक खिलाड़ी को डाउन करने की कोशिश, लेकिन दूसरे साइड से admino को यहाँ पे टेक डाउन किया जाएगा। Jonathan इकलौते खिलाड़ी जिनको अब यहाँ से सोच विचार करने की ज़रूरत कि इस फाइट की तरफ़ जाए या सर्वाइवल की तरफ़ जाए। पीछे से भी हमें वो स्प्रे आता हुआ देखने को मिल रहा है। ये ग्रेनेड ये नॉक निकाल सकता है एटलीस्ट वो स्प्लैश डैमेज तो जेक के जा ही सकता था, लेकिन पीछे से वो थर्ड पार्टी और इसी के साथ हीरो एक्सट्रीम गॉड लाइक उनका अंत होता हुआ इस मुकाबले से।
चलिए इम्प्रिंट फाइनली उन्होंने अपना खाता खोला और अब तीसरे राउंड पर एलिमिनेट होते हैं तो एक बहुत बड़ा डाउनफॉल आप कह सकते हैं। पर सिम्प का वो स्प्रे कमाल का, एक हेडशॉट भी कनेक्ट किया उन्होंने, हालांकि वो खिलाड़ी डाउन हुआ नहीं है, पर क्लच उनके पास एक बढ़िया एंगल जहां से एक और खिलाड़ी को उन्होंने देखा है, पर सिम्प का वो कवर फायर आया जिससे वो आता हुआ खिलाड़ी अपने आप को बचा पाए। पर Jonathan admino एक साथ गाड़ी के अंदर क्लच punk के ऊपर जो डैमेज दे रहे थे, फाइनली उन्होंने कामयाबी हासिल करी है, punk को डाउन करा गया और विजर्ड मोस्ट प्रोबेबली उनके ऊपर से वो बग्गी चढ़ाएंगे। जी हाँ, पहला फिनिश एफएस के खाते में।
चाहिए और उसकी कोशिश करते हुए नो डाउट ट्रेस गॉड का जो हेलमेट है वो पूरा डैमेज किया गया था, लेकिन क्लच ने अपनी टीम के लिए जो पहला फिनिश पॉइंट निकाला है वो बहुत ज्यादा जरूरी था।
हीरो एक्सट्रीम गॉड लाइक उनको भी पता है कि सैंतालीस अंक आपने निकाले हैं, बढ़िया है, पर वो मोमेंटम आपके हाथ से जाना नहीं चाहिए।
हम्म।
नहीं कर सकते कि क्या चौथे सर्कल में जोन के बाहर कोई होगा, पांचवें सर्कल में क्या जोन के बाहर कोई होगा। और इसमें टीएमजी की गलती नहीं है, उनको तो अंदाजा था ही नहीं कि जोन के बाहर कोई हो सकता है। सबके बीच में डब्ल्यूएसबी, उनके पास भी मौका है कि वो थर्ड पार्टी कर पाए। सरकार वो आगे जाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहला डीबीएस का फटका उनको पड़ा, पर सरकार उन्होंने पलटवार किया उस खिलाड़ी के ऊपर, पर सरकार वो खुद भी डाउन करे जाएंगे। और जैसे मैं आपसे चर्चाएं कर भी रहा था कि डब्ल्यूएसबी।
गाइस, अगर आप भी चाहते हैं टीम गॉड लाइक bmps जीते तो चैनल को सब्सक्राइब करना। यहाँ पर हम सबसे पहले और सबसे अच्छी क्वालिटी में वीडियो पोस्ट करते हैं।